Hello student, myself Puneet Pandey, your faculty of science and technology. जैसा कि आप सब जानते हैं कि अभी भी यूपी पीसीएस मेंस 2019 का एग्ज़ाम चल रहे हैं और भूमि एजुकेशन ने जितने भी वीडियोस लेक्चर अभी तक डाले थे अपनी ऐप पर और यूट्यूब चैनल्स पर, वहाँ से हमारे जो है 70 से 80 प्रतिशत सवाल जो है सीधे जो है मेंस के एग्ज़ाम में पूछे गए हैं। ये एक बड़ा ही उत्साहित करने वाला परिणाम रहा और इसी चीज़ से हम लोगों को एक प्रेरणा मिली कि आप लोगों के लिए जो यूपीएससी 2020 और यूपीपीसीएस 2020 के जो प्री की परीक्षा होने वाली हैं, उनसे उनमें जो है उनके प्री परीक्षा के लिए जो है कुछ मटेरियल, कुछ एक संभावित मॉडल्स पेपर या कह सकते हैं गेस्ट पेपर टाइप का जो है आपके लिए बनाकर हम लाए। अब सवाल उठता है कि ये जो मॉडल पेपर है जो हम लोगों ने बनाया है, खासकर मैंने आपके लिए Science&Technology के लिए कुछ चुनिंदा सवाल जो हैं उनको मैं अलग-अलग जगहों से निकाल कर लाया हूँ आपके लिए। तो इनको, इनका सोर्स क्या है और इनका सिलेक्शन का क्राइटेरिया क्या है? क्या ये यूपीएससी के एग्जाम के लिए सटीक बैठते हैं, क्या उसकी कसौटी पर सही उतरते हैं? तो इस चीज़ को ध्यान में रखने के लिए जो क्वेश्चंस का सिलेक्शन किया गया वो बेसिकली ऐसा है कि अगर तीन चार क्राइटेरियाज बनाए गए हैं जिनके आधार पर क्वेश्चंस की फ्रेमिंग और उनका सिलेक्शन किया गया है। जैसे कि कोई न्यू टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट, ध्यान दें यूपीएससी जो है वो बेसिकली जो करंट ओरिएंटेड क्वेश्चंस उठाता है और इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए पिछले एक से डेढ़ साल में जितनी बड़ी तकनीकी क्रांतियां हुई, टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट से, उनसे आधारित प्रश्न बनाए गए हैं। दूसरा जो नए क्राइटेरिया कि कोई अगर Science&Technology की कोई न्यूज़ अगर चर्चा में रही है तो उसको जो है इस क्वेश्चन पेपर में जगह दी गई है। द हिंदू का प्रयोग इसमें बहुत ज़्यादा किया गया है और यूपीएससी का एक इतिहास रहा है कि द हिंदू जो है उसको उससे जो है आज सीधे-सीधे सवाल जो है यहाँ पे उठा लिए जाते हैं। तीसरी चीज़ जो है यूपीएससी का अगर आप पेपर उठाकर देखते हैं प्रीवियस ईयर्स का, तो उसमें कुछ सवाल जो होते हैं वो एक सिंपल तरह के स्टेट एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन होते हैं, जैसे कि हमारे उत्तर प्रदेश पीसीएस में होते हैं। इनकी संख्या बहुत कम होती है, लेकिन ये सीधे-सीधे सिंपल एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस होते हैं। तो ये इस चीज़ को भी ध्यान रखते हुए सबसे कम जो स्थान है वो एमसीक्यू के क्वेश्चंस को दिया गया है। अब रहा बात की फॉर्मेटिंग में जो आपको देखा जाए कि फॉर्मेटिंग किस प्रकार से की गई, क्वेश्चन को किस कितना स्थान दिया गया है, तो जो आपका यूपीएससी का एग्जाम होता है उसमें स्टेटमेंट के क्वेश्चन सबसे ज़्यादा आते हैं। तीन चार स्टेटमेंट्स दे दिए जाते हैं और उसमें से पूछा जाता है कि इसमें से करेक्ट कथन या स्टेटमेंट कौन सा होगा। तो सबसे ज़्यादा मात्रा में अगर मैं पिछले सालों का पेपर देखता हूँ तो यूपीएससी में स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए जो ये मॉडल पेपर हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं उसमें स्टेटमेंट के क्वेश्चन सबसे ज़्यादा होंगे।
दूसरी चीज जो है, अभी नया ट्रेंड दिखाई पड़ता है यूपीएससी में कि यहाँ मैचिंग के क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। तो दूसरा स्थान मैंने इस पेपर में मैचिंग के क्वेश्चंस को दिया है कि इसमें से एक से अधिक विकल्प अगर सही है तो उनके बारे में बताइए। और तीसरे स्थान पे जो है हमारा, जैसे कि मैंने बताया यूपी पीसीएस के समान यूपीएससी भी अल्प मात्रा में, थोड़ी मात्रा में कुछ क्वेश्चंस पूछता है जो वन लाइनर जैसे होते हैं। तो बहुत ही कम, पाँच से सात सवाल जो है उन वन लाइनर वाले सवाल यहाँ पे रखे गए। उनको वन लाइनर कहना तो गलत है, लेकिन वो एमसीक्यू से टाइप के सवाल हैं जिनमें सिंपल जो है चार में से एक ऑप्शन आपका सही रहता है। तो ये पचास क्वेश्चनों का एक Science & Technology का पेपर है, जो कि जिसकी फॉर्मेटिंग और जिसके जो सोर्सेज हैं बड़े रेलेवेंट सोर्सेज हैं। इनकी रिसर्च एंड डेवलपमेंट बहुत ध्यान से किया गया है, इनकी इन क्वेश्चंस को पिक करने में बहुत ज़्यादा समय लगाया गया है और इनकी फॉर्मेटिंग और फ्रेमिंग मैंने खुद की है। तो देखते हैं पेपर सॉल्व करके कि क्या है हमारा ये पेपर और किस तरह से इसके क्वेश्चंस किस तरह से हैं और कैसे आपकी ये हेल्प कर सकते हैं। अगर आप पूरा का पूरा वीडियो लेक्चर आप देखेंगे तो मुझे आशा है कि आने वाले एग्जाम में जो आपका प्री के दोनों एग्जाम है, चाहे वो यूपीएससी का हो चाहे यूपीपीसीएस का हो, दोनों में आपको लाभ होगा। तो चलिए शुरू करते हैं अपना क्वेश्चन पेपर। जो पहला सवाल मैं देखता हूं वो है with reference to CRISPR consider the following statement. अभी विगत में एक टेक्नोलॉजी थी जो पिछले साल और इस साल भी बहुत ज्यादा न्यूज में रही, वो थी CRISPR Cas nine DNA editing technology होती है। तो देखते हैं क्या है इसके बारे में, क्या कह रहा है question. CRISPR stand for collective regularly interspace short palindromic repeats. इसको क्रिस्पर का अर्थात, अर्थात क्रिस्पर का मतलब है collective regularly interspaced short palindromic repeats, इसका फुल फॉर्म है। ऑप्शन टू, टू कह रहा है CRISPR Cas nine is a genome editing technology, ठीक है। Option three, CRISPR was first discovered in bacteria and later on in archaea. बड़ा ही अच्छा सवाल है और इसमें से तो एक जवाब मैंने पहले ही दे दिया। तो ध्यान दें इसमें से कौन सा, which of the statement above is are correct, इनमें से कौन से कथन जो है वो सही है। नंबर एक, one only, two only, one and two, one, two and three. तो ध्यान दें क्रिस्पर पहला, अगर हम पहला प्रश्न उठाते हैं, पहला जो स्टेटमेंट है उसके बारे में देखते हैं, तो क्रिस्पर का अर्थ होता है collectively regularly interspace short palindromic repeats. तो ध्यान दें इसमें शब्द जो है कलेक्टिव की जगह क्लस्टर्ड होता है। ये बहुत माइनर सी चीज है और सिविल जो है हमेशा जो है बहुत माइनर से चेंजेस कर देता है, शब्दों में बहुत सारा अंतर रहता है और आपका पढ़ा हुआ भी गलत हो सकता है। तो यहाँ कलेक्टिव की जगह शब्द होता है क्लस्टर्ड, ठीक है। तो इसका नाम होगा क्रिस्पर का cluster regularly interspaced short palindromic repeats, ठीक है। तो पहला अर्थ है, तो पहला सवाल तो पहला जो हमारा स्टेटमेंट था वो गलत हो गया, कलेक्टिव की जगह क्लस्टर्ड होना चाहिए। दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है CRISPR Cas nine is a genome editing टेक्नोलॉजी। तो जीनोम एडिटिंग टेक्नोलॉजी है, हाँ बिल्कुल है, genome editing technology CRISPR Cas nine है, जीनोम की एडिटिंग करती है, डीएनए को एडिट करने का काम करती है, बिल्कुल सही है। तो ऑप्शन नंबर टू सही है। CRISPR was first discovered in bacteria and later on in archaea. पहले इस क्रिस्पर कैस नाइन सिस्टम जो है इसकी खोज वैज्ञानिकों ने बैक्टीरिया में की थी और उसके बाद आर्किया में की थी। आर्किया बैक्टीरिया से सिंपल जीव होते हैं। तो ध्यान दें उल्टा है, सबसे पहले क्रिस्पर कैस नाइन की खोज आर्किया में हुई थी और उसके बाद बैक्टीरिया में, यानी कि यहाँ पर जो है क्या हुआ, क्रम बदल दिया गया है, ठीक है। तो ये भी ऑप्शन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो इसका सही जवाब है ओनली टू, टू ओनली, केवल दूसरे नंबर का जो ऑप्शन है वो सही है, बाकी पहला और तीसरा स्टेटमेंट जो है वो गलत है। तो ये एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा सवाल है और इस तरह से जो अगर आपको एग्जैक्ट नॉलेज नहीं है, ठीक ठीक अगर आपको पता नहीं है, तो ऐसी स्थिति में आपसे जो है कमीशन जो है गलतियाँ कराने की कोशिश करता है, ठीक है। तो ये इस पे ध्यान देने लायक है। दूसरा जो है हम क्वेश्चन लेते हैं, with reference to blockchain consider the following question. Blockchain technology आपने सुना होगा, बिटकॉइन, और बिटकॉइन जो होता है वो ब्लॉकचेन पर आधारित तक, तकनीक पर आधारित एक मुद्रा प्रणाली है, ठीक है। तो उसी पर आधारित सवाल है कि ब्लॉकचेन के बारे में कुछ बातें बताइए, ठीक है, उनके बारे में बात करते हैं। तो option number one, blockchain is growing list of record that are linked using cryptography. Cryptography का प्रयोग करके जो है ब्लॉकचेन जो है, ब्लॉकचेन एक ऐसा, ऐसी, ऐसा टेक्निक, एक ऐसा क्रम है, रिकॉर्ड्स है, लिस्ट ऑफ रिकॉर्ड्स है जिस, जिस, जो कि लगातार ग्रो करता रहता है, बड़ा होता रहता है और इसका, इसमें क्रिप्टोग्राफी की मदद ली जाती है, ठीक है। Blockchain is a digital ledger that is duplicated and distributed across entire network of computer system on the blockchain. और तीसरा कह रहा है ऑप्शन कि each block contains a unique code which identify it known as hash. तो यहाँ तीन बातें कही जा रही हैं। पहली चीज तो है कि ब्लॉकचेन जो है वो growing list of record, records की एक ल-, ल-, बढ़ती हुई श्रृंखला होती है, तो बिल्कुल सही बात है। ब्लॉकचेन अगर आप, अ, ऐप में जाके ब्लॉकचेन को देखेंगे, ब्लॉकचेन का लेक्चर आप देखेंगे तो आपको वहाँ पे डिटेल आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ब्लॉकचेन जो होती है, ब्लॉकचेन के बारे में ऐप में लेक्चर है आपके। तो ब्लॉकचेन जो है बिल्कुल सही बात है, ग्रोइंग लिस्ट ऑफ रिकॉर्ड्स होती है, जो भी ट्रांजैक्शंस होते हैं उनको ये रिकॉर्ड कर लेता है और उनको बदला नहीं जा सकता है। इसकी खास बात है, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी की खास बात है कि एक बार जो भी इसके ब्लॉक में रिकॉर्ड कर लिया जाता है उस चीज को आप बदल नहीं सकते। तो ये ऑप्शन सही, ए वन सही है। Blockchain is a digital ledger that is duplicated and distributed across entire network of computer system on the blockchain. तो ध्यान दें, जो भी ट्रांजैक्शन होगा ब्लॉकचेन में वो एक ब्लॉक के अंदर रिकॉर्ड हो जाता है और वो रिकॉर्डेड ब्लॉक जो है जितने भी कंप्यूटर जो जो है उस ब्लॉकचेन सिस्टम से जुड़े हुए हैं सब में जो है उसकी एक एक कॉपी पहुँच जाती है। इसलिए जो भी पर्टिकुलर कंप्यूटर है, किसी एक कंप्यूटर में उसकी कॉपी ना होकर जितने भी सर्विस में जितने भी नोट्स हैं, जितने भी लोग उसका उपयोग कर रहे हैं, सबके पास उस ट्रांजैक्शन का रिकॉर्ड पहुँच जाता है। तो ये भी बात सही है, यानी कि ऑप्शन नंबर दो भी सही है कि यहाँ पर जो ब्लॉक होता है उसको डुप्लीकेट किया जाता है और डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। मतलब वो डुप्लीकेशन का मतलब जो ब्लॉक जिस जगह पर, जिस कंप्यूटर में ट्रांजैक्शन हुआ वहाँ पर तो रहेगा ही, साथ में साथ जितने जो सदस्य लोग हैं सारे सदस्यों के कंप्यूटर में भी वो ब्लॉक की कॉपी जो है वो पहुँच जाएगी, ठीक है। तो ये भी ऑप्शन सही है। तीसरा ऑप्शन है each block contains a unique code which identifies it known as hash. हर एक ब्लॉक जो होता है, जो भी ब्लॉकचेन का ब्लॉक है, और ब्लॉक मैंने बताया एक डिजिटल ट्रांजैक्शन का रिकॉर्ड होता है, एक पर्टिकुलर समय पे किया गया, तो उसमें कह रहे हैं कि जो पर्टिकुलर ब्लॉक होता है उसको आइडेंटिफिकेशन करने के लिए उसमें एक पर्टिकुलर एक हैश लगाया जाता है, एक साइन लगाया जाता है which is known as the hash. तो हैश की सहायता से आप ब्लॉक को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो बिल्कुल सही बात है, जिस चीज से आप एक पर्टिकुलर ब्लॉक को आइडेंटिफाई करते हैं, उसका, उस, उसको पहचानते हैं, उसे हम हैश के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो ये तीनों ही स्टेटमेंट सही है, इसलिए इसका ऑप्शन हो जाएगा D, option number 1, 2 and 3 all are correct, ठीक है। तो तीनों ही किसके सही हैं। क्वेश्चन नंबर 3 की बात करते हैं। Which of the following statement about LiFi is correct, is are correct. तो निम्नलिखित में से लाईफाई के बारे में कौन से ऑप्शन सही हैं, देखते हैं। Number 1, LiFi is also known as light fidelity. LiFi का अर्थ होता है light fidelity. LiFi was developed by Harald Hess. LiFi की खोज हेराल्ड हेस ने की। तीसरा ऑप्शन कह रहा है LiFi transmit data by charge particle. LiFi जो होता है वो चार्ज पार्टिकल मतलब आवेशित कणों की सहायता से डाटा को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करता है, स्थानांतरित करता है। लाईफाई में डाटा का स्थानांतरण किसके द्वारा होता है? With the help of charge particle या आवेशित कणों की। जैसे आवेशित कण कौन है? इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन, इस तरह के आवेशित कणों के द्वारा डाटा का ट्रांसफर होता है। तो चलो देखते हैं। पहला ऑप्शन है LiFi is also known as light fidelity. हाँ, लाईफाई का अर्थ होता है लाइट फिडेलिटी। जैसे वाईफाई का मतलब होता है वायरलेस फिडेलिटी, आप लोग के फोन में होगा वाईफाई, वैसे ही वाईफाई से ज्यादा बेटर एडवांस टेक्नोलॉजी है जिसका नाम है लाईफाई। यहाँ पे वायरलेस वाईफाई में क्या है, वायरलेस तरंगों के, रेडियो तरंगों के द्वारा हम डाटा का ट्रांसफर करते हैं। लाईफाई में हम लाइट की सहायता से, प्रकाश की सहायता से डाटा का ट्रांसफर करते हैं। तो पहला जो ऑप्शन है वो सही हो गया कि लाईफाई का अर्थ होता है light fidelity. LiFi was developed by Harald Hess. हाँ, ये बात सही है, इसकी खोज जो है हेराल्ड हेस नाम के वैज्ञानिक ने की थी, ठीक है। और तीसरा जो है LiFi transmit data by charge particle. ध्यान दें, अभी भी मैंने कहा लाईफाई में इसका नाम ही है लाइट फिडेलिटी, प्रकाश की सहायता से डाटा का स्थानांतरण होता है। और ध्यान दें, जो प्रकाश होता है, प्रकाश में किसी भी तरह का आवेश नहीं होता, चार्ज नहीं होता। तो ये तीसरा ऑप्शन यहाँ पर अगर गलत होता हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर डाटा का स्थानांतरण इलेक्ट्रॉन या प्रोटॉनों के ना के द्वारा नहीं हो रहा है, बल्कि डाटा का ट्रांसफर फोटॉन्स या प्रकाश के कणों के द्वारा हो रहा है। तो इसमें ऑप्शन जो है आपका बी सही हो जाएगा, केवल एक और दो, यही दो ऑप्शन नंबर 1 और 2, स्टेटमेंट नंबर 1 और 2 ही सही है, बाकी जो है तीसरा नंबर का स्टेटमेंट आपका गलत है।
क्वेश्चन नंबर चार, इसी महीने जो एक बहुत बड़ी खोज हुई, खोज क्या है, भारत ने एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू हासिल किया था और उसका नाम था H S T D V, hypersonic technology demonstrator vehicle. ठीक है, तो इसकी बात करते हैं और अभी इस बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहा है क्योंकि भारत जो है चुनिंदा देशों में, चार देशों की पंक्ति में आकर खड़ा हो गया है। ये बहुत ही बड़ा टेक्नोलॉजिकल ब्रेक थ्रू था। तो देखते हैं इस पर आधारित सवाल। Consider the following statement about HSTDV, that is Hypersonic Technology Demonstrator Vehicle. Hypersonic Technology Demonstrator Vehicle के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। Number one, HSTDV was developed by ISRO. HSTDV की खोज का डेवलपमेंट या विकास इसरो के द्वारा, ISRO Indian Space Research Organisation के द्वारा हुआ है। नंबर दो, it contains a ramjet engine for propulsion. याद आ रहा होगा थोड़ा थोड़ा अगर आपने ये न्यूज सुनी होगी तो इसमें का, कौन सा इंजन लगा है, क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसमें रैमजेट इंजन लगा है जिसकी सहायता से ये जो ये, ये प्रणाली है या जो रॉकेट जैसी चीज जो हमने बनाई है, ये यान जैसा चीज जो है ये आगे की दिशा में बढ़ती है। प्रोपल्शन मतलब आगे की दिशा में बढ़ना। In near future this technology can be used for the development of hypersonic ballistic missile. निकट भविष्य में इस तकनीक का प्रयोग करके हम हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइलों का निर्माण करने में सक्षम होंगे। तो देखते हैं इसमें से कौन कौन से स्टेटमेंट सही है। तो पहला स्टेटमेंट देखते हैं, HSTDV was developed by ISRO. तो ध्यान दें इसरो ने इसका डेवलपमेंट नहीं किया है, इसका डेवलपमेंट जो है डीआरडीओ ने किया, defence research development organisation, DRDO के द्वारा इसका डेवलपमेंट हुआ था। तो जाहिर सी बात है पहला वाला ऑप्शन सही आपका गलत हो गया। It contains a ramjet engine, इसमें रैमजेट इंजन लगा है। तो ध्यान दीजिए ये जो चीज है, ये जो HSTDV है, इसमें रैमजेट इंजन नहीं लगा है। रैमजेट से भी ज्यादा अच्छा उन्नत किस्म का इंजन होता है जिसको कहते हैं स्क्रैमजेट। तो इसमें जो इंजन आपका लगा है वो कौन सा है, स्क्रैमजेट इंजन लगा हुआ है। ठीक है, तो जाहिर सी बात है ऑप्शन नंबर टू भी यहां पर आकर गलत हो गया है। रैमजेट की पावर कम होती है, स्क्रैमजेट ज्यादा पावरफुल होता है। In near future this technology can be used for the development of hypersonic ballistic missile. तो ध्यान दीजिए ये कैसी मिसाइल्स का प्रयोग कर रहा है डेवलपमेंट का, हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल। तो बैलिस्टिक मिसाइल नहीं बनेगी इससे, इसके प्रयोग के द्वारा हम हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल्स, ठीक है, इनका निर्माण करेंगे। देखो कितनी छोटी-छोटी जगहों पे जो है चेंजेस लाकर सवालों को आते हुए सवाल गलत किए करा दिए जाते हैं। तो यानी कि या पहला सवाल इसरो, इसरो ने नहीं बनाया, किसने बनाया, डीआरडीओ ने। रैमजेट इंजन नहीं लगा, कैसा इंजन लगा, स्क्रैमजेट, दूसरा भी गलत हो गया। और इससे हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल का निर्माण ना करके हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल का निर्माण कराया जाएगा। तो जाहिर सी बात है तीनों के तीनों ऑप्शंस आपके यहाँ करा के गलत हो जाते हैं। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा डी, यानी कि नन, इनमें से कोई भी नहीं। पांचवा सवाल देखते हैं, consider the following statement about anti satellite weapon. आपको शायद याद हो, कुछ पिछले साल करीब हम लोगों ने जो है एंटी सैटेलाइट वेपन का टेस्टिंग की थी और उसी के बारे में ये सवाल है। The operation code of anti satellite weapon was known as Mission Shakti. ये जो ऑपरेशन हुआ था, जो लॉन्च हुआ था एक यहाँ से सैटेलाइट और उसने एक उपग्रह को नष्ट कर दिया था, इस मिशन का नाम था मिशन शक्ति। और this weapon destroy satellite by its kinetic energy only. तो यह जो एंटी सैटेलाइट वेपन है, ये अंतरिक्ष में जो चक्कर लगाता हुआ जो सैटेलाइट होता है उसको अपने काइनेटिक एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी को हिंदी में कहते हैं गतिज ऊर्जा के माध्यम से नष्ट करता है। तो देखते हैं क्या सही है। तो पहला तो ऑप्शन जो हमारा है कि इसका नाम था मिशन शक्ति, वो बिल्कुल सही है। पहला ऑप्शन आपका सही है। द ऑपरेशन कोड का नाम था एंटी सैटेलाइट वेपन का क्या था, मिशन शक्ति के नाम से इसको जाना जाता है, ठीक है। और ये कैसे ये जो वेपन है ये क्या करेगा, अंतरिक्ष में जाएगा और पिन पॉइंट प्रिसीजन से ये जाकर सैटेलाइट से टकरा जाता है। तो जब आप टकरा जाते हैं, कोई इसमें बम नहीं लगा है, कोई ब्लास्ट नहीं होता, कोई धमाका नहीं होता, और ये सीधे जाकर सैटेलाइट से टकरा कर उसको नष्ट करता, तो जाहिर सी बात है जब आप अपनी गति की वजह से किसी को नष्ट कर देते हैं तो आपके अंदर क्या व्याप्त थी, गतिज ऊर्जा या काइनेटिक एनर्जी। तो दूसरा ऑप्शन भी इसका सही है कि इसमें ये, ये सैटेलाइट्स या उपग्रहों को अपनी गतिज ऊर्जा के द्वारा, हाई काइनेटिक एनर्जी के द्वारा नष्ट कर देता है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा सी, वन एंड टू बोथ, यानी कि दोनों इसके सही हैं, ठीक है। पहला भी सही है और दूसरा जो स्टेटमेंट है वो भी सही है। Question number six, which of the following statement about Covaxin is are true. निम्नलिखित में से कोवैक्सीन के बारे में कौन से कथन सही हैं, एक या एक से अधिक। Statement number 1, Covaxin is a vaccine which provides immunity against COVID nineteen. Covaxin एक ऐसी वैक्सीन है जो कि कोविड नाइनटीन जो बीमारी चल रही है, कौन सी बीमारी, कोविड नाइनटीन, कोरोना वायरस डिजीज 2019, ठीक है, जो हम लोग अभी नॉर्मली आम आदमी इसको कोरोना कोरोना कह के कहते हैं ना, कोरोना बीमारी हो गई, तो इसका बीमारी का टेक्निकल नाम क्या है, that is known as the COVID nineteen. किसकी वजह से होती है, सार्स कोरोना वायरस के द्वारा होती है, ठीक है। तो कोविड नाइनटीन जो डिजीज है इससे इम्यूनिटी प्रतिरक्षा प्रदान करती है, मतलब अगर आपको ये वैक्सीन लगा दी जाएगी तो आपको कोविड नाइनटीन डिजीज नहीं होगी, ठीक है। Indian Council of Medical Research is collaborating with Bharat Biotech for the development of vaccine. जो आईसीएमआर है, Indian Council of Medical Research, ये भारत बायोटेक के साथ मिलकर इस वैक्सीन के निर्माण में सहायता कर रहा है, ठीक है। तीसरा जो ऑप्शन है वो सबसे इंटरेस्टिंग है, Uttar Pradesh government announce that phase 3 trials will start for the Covaxin in Lucknow and Noida city from October. जो उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट है, जो उत्तर प्रदेश की सरकार है, इन्होंने कहा है कि लखनऊ और नोएडा ये दो ऐसे शहर हैं जिसमें अक्टूबर से जो है कोवैक्सीन के तीसरे चरण के जो फेज 3 ट्रायल्स हैं वो शुरू किए जाएंगे। देखो कितना कंफ्यूजिंग होता जा रहा है ना। और चौथा, Covaxin is a DNA vaccine, Covaxin एक डीएनए वैक्सीन। तो चलो देखते हैं पहले कौन कौन इसमें से कौन सही हो सकते हैं।
पहला तो ऑप्शन बिल्कुल सही है क्योंकि इतना ज्यादा न्यूज में रही, भारत बायोटेक की वैक्सीन है और इसका ऑप्शन है कि Covaxin is a vaccine which provide immunity against COVID nineteen. Covid nineteen के अगेंस्ट ये इम्यूनिटी प्रदान करेगी। हालांकि अभी ये बनी नहीं है, लेकिन जब भी बनेगी तो आशा की जाती है इम्यूनिटी प्रदान करेगी। ठीक है, तो ऑप्शन स्टेटमेंट 1 सही है। स्टेटमेंट 2 की बात करते हैं तो भारत बायोटेक के साथ जो इसमें जो हेल्प कर रही संस्था भारतीय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, उसका नाम है ICMR, Indian Council of Medical Research. तो जाहिर सी बात है दूसरा ऑप्शन भी स्टेटमेंट आपका सही है, आईसीएमआर इसके साथ सहयोग कर रही है, किसके साथ? भारत बायोटेक के साथ, जो कि कोवैक्सीन की निर्माण करने वाली कंपनी का नाम है। तीसरा जो ऑप्शन स्टेटमेंट है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने, हाँ ये बात बिल्कुल सही है, उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने अभी घोषणा की है कि उत्तर प्रदेश के दो शहरों में कोवैक्सीन के फेज, फेज 3 ट्रायल्स जो है वो स्टार्ट करने वाले हैं गवर्नमेंट, कब से? अक्टूबर माह से। और ये दो शहर हैं, शहरों के नाम देखिए यूपी पीसीएस के लिए भी आपका इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैंने इनमें शहरों का नाम बदल दिया है ताकि आपको याद रहे। ये जो दो शहर हैं इनका नाम है, पहला शहर है लखनऊ और दूसरा शहर जो है वो नोएडा नहीं है, दूसरा शहर आपका जो है वो है गोरखपुर। ठीक है, तो गोरखपुर और नोएडा दो ऐसे शहर है जहां पर इसका फेज 3 ट्रायल स्टार्ट करने वाला होना है और ये हो सकता है कि यूपी पीसीएस में भी ये सवाल पूछा जाए। ठीक है, और कोवैक्सीन एक डीएनए, यानी कि ये ऑप्शन गलत होगा, यहाँ लखनऊ और नोएडा की जगह, नोएडा की जगह गोरखपुर शहर होगा। और जो चौथा ऑप्शन है Covaxin is the DNA vaccine, नहीं, ये कोवैक्सीन डीएनए वैक्सीन नहीं है, ये सामान्य किस्म की वैक्सीन है। ठीक है, तो ये जो चार आपके स्टेटमेंट है, चार में से स्टेटमेंट नंबर 1 और 2 आपका सही है, जबकि 3 और 4 गलत है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा बी, 1 एंड 2 ओनली। अगले सवाल पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 5, क्वेश्चन नंबर 7। क्वेश्चन नंबर 7 आपका कह रहा है कंसीडर द फॉलोइंग। अभी वैक्सीन के सवाल एक साथ जो हैं, जितनी भी वैक्सीन हैं जिनके बारे में सवाल बन सकते हैं उनको एक साथ ले लिया है। Consider the following statement about Sputnik 5 vaccine. अब ये स्पुतनिक 5 जितना कोवैक्सीन फेमस हुई, वर्ल्ड में सबसे ज्यादा फेमस वैक्सीन इस वक्त जो है जिसका नाम सब लोग जान रहे हैं वो है स्पुतनिक 5, शायद आपने भी सुना हो। तो देखते हैं इसके बारे में कौन-कौन से स्टेटमेंट्स हैं और कौन से सही हो सकते हैं। Sputnik 5 was developed by Gamaleya Institute of Russia. Sputnik 5 का निर्माण रूस के गैमेलिया इंस्टीट्यूट ने किया है। नंबर 2, it uses adenovirus vector. ये वैक्सीन एडेनोवायरस नाम के वेक्टर का प्रयोग करती है। ठीक है, और तीसरा स्टेटमेंट कह रहा है Sputnik 5 is a 2 shot vaccine, मतलब ये इस वैक्सीन को 2 बार लगाना चाह-, पड़ता है, पहले एक बार लगाएंगे और उसके दु-, कुछ दिनों बाद फिर दूसरी डोज दी जाएगी जिसको बूस्टर डोज कहते हैं। तो इसमें से कौन-कौन से स्टेटमेंट सही हैं, तो चलो देखते हैं।
स्पुतनिक फाइव का निर्माण गैमेलिया इंस्टीट्यूट रशिया के द्वारा किया गया, ये बिल्कुल सही बात है। हाँ भाई, इसका निर्माण गैमेलिया ने किया है। और इसमें ये जो वैक्सीन है इसमें एडेनोवायरस वेक्टर का प्रयोग किया जाता है, ये भी बात सही है, ठीक है। दो एडेनोवायरस वेक्टर है, आर ए डी ट्वेंटी सिक्स और आर ए डी फाइव, ये दो वेक्टर्स का प्रयोग जो है एडेनोवायरस वेक्टर्स का प्रयोग करती है, आर ए डी ट्वेंटी सिक्स और R A D five. A D का मतलब होता है एडेनोवायरस, आर का मतलब होता है recombinant, recombinant adenovirus number 26 and recombinant adenovirus number 5, ये दो तरह के एडेनोवायरस का प्रयोग करती है, इसीलिए इसके दो डोजेज हैं। एक बार आपको 26 नंबर की का वायरस दिया जाएगा और एक बार आपको 5 नंबर वाला है, ठीक है। तो ये जाहिर सी बात है एडेनोवायरस वेक्टर का प्रयोग किया जाता है। और तीसरा जो स्टेटमेंट है, Sputnik 5 is the two shot vaccine, जी हाँ बिल्कुल सही है। इसमें दो बार में व्यक्ति को जो है वैक्सीन दी जाती है। पहली वैक्सीन देने के बाद 21 दिनों का अंतर होता है, तो 21 दिन बाद दूसरी डोज दी जाती है, which is known as the booster dose, ठीक है। तो ये सही है, यानी कि इसमें तो ये प्रश्न आपके सामने आया है, इसमें तीनों के तीनों स्टेटमेंट सही हैं। तो इसका जो सही ऑप्शन आपका हो जाएगा वो है option number D, 1, 2 and 3 all are correct. फिर नेक्स्ट देखते हैं, consider the following statement about corona virus which causes COVID-19 disease. COVID-19 disease या कोविड नाइनटीन रोग उत्पन्न करने वाले कोरोना वायरस के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। तो चलो देखते हैं क्या है कथन नंबर एक, statement number 1, SARS CoV two is a DNA virus. जो सार्स कोवी टू या कोरोना वायरस, जिसको आप आम भाषा में कोरोना वायरस भी कहते हैं, डब्ल्यू एच ओ ने इसका नाम SARS severe acute respiratory syndrome corona virus number 2 ये रखा है, ठीक है, इसका टेक्निकल नेम है। तो ये एक डीएनए वायरस है, ठीक है भाई। दूसरा स्टेटमेंट कहता है it contains double standard DNA to carry its information. इसके अंदर डबल स्टैंडर्ड, दोहरी श्रृंखला वाला कैसा डीएनए, जैसे आपने किताबों वगैरह में डीएनए पढ़ा होगा, उस तरह से डबल स्टैंडर्ड डीएनए इसके अंदर पाया जाता है, ठीक है, इस तरह से बना देते हैं, ठीक है। तो इस तरह से डबल स्टैंडर्ड डीएनए पाया जाता है, जो कि इसकी इंफॉर्मेशन जो है इसके अंदर, इसकी जो भी वायरस से संबंधित जितनी भी इंफॉर्मेशन है, जितनी भी जानकारी है, सूचना है, वो अपने साथ लेकर चलता है, ठीक है। इसको जीनोम कहते हैं। ये भी दो नंबर दो हो गया। In some patients SARS CoV two causes acute respiratory distress syndrome, इसको एआरडीएस कहा जाता है, ठीक है। और चौथा स्टेटमेंट कर रहा है it can be transmitted by droplet infection, छींक वगैरह के द्वारा ये फैल सकता है। तो देखते हैं इसमें से चारों में से कौन सा कथन सही है। पहला कथन देखते हैं, SARS CoV two is a DNA virus. तो ये बात बिल्कुल गलत है, डीएनए वायरस नहीं है, ये वायरस कैसा है, आरएनए वायरस है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज है, पूछी जा सकती है। ये कैसा वायरस है? डीएनए नहीं है, आरएनए वायरस। तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया, और जाहिर सी बात जब ये डीएनए वायरस नहीं तो दूसरा स्टेटमेंट भी गलत हो गया। It contains double stranded DNA, दोहरी श्रृंखला युक्त डीएनए ना पाके सिंगल श्रृंखला युक्त सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए इसके अंदर पाया जाएगा। तो स्टेटमेंट दो भी गलत हो गया, इसमें डीएनए नहीं मिलता, क्या मिलता है? आरएनए मिलता है, इसीलिए डीएनए वायरस नहीं आरएनए वायरस है। तो पहले दो स्टेटमेंट गलत हो गए, इसका सही स्टेटमेंट होना चाहिए SARS CoV two is a RNA virus. ठीक है, एक ऐसा वायरस है, आरएनए वायरस है और इसमें सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए पाया जाता है। खैर नंबर वन और नंबर टू गलत हो चुके हैं। नंबर तीन पे देखते हैं, कुछ रोगियों में सार्स कोवी टू के कारण एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम होता है, एआरडीएस कहते हैं। एआरडीएस क्या होता है? फेफड़े में पानी भर जाता है, सूजन आ जाती है और पानी भरने की वजह से फेफड़े जो है वो गैस एक्सचेंज नहीं कर पाते, ऑक्सीजन को हवा में से एब्जॉर्ब नहीं कर पाते, इसलिए रक्त में ऑक्सीजन का लेवल, जो ऑक्सीजन की मात्रा है वो गिरने लगती है और इस वजह से पेशेंट की मौत हो जाती है। तो बिल्कुल सही बात है, कुछ लोग जो हैं उनमें, सब में नहीं, कुछ लोगों में एआरडीएस नाम की खतरनाक स्थिति उत्पन्न हो जाती है जिसकी वजह से उनकी मृत्यु हो जाती है। ठीक है, तो ये जो कोविड नाइनटीन में सबसे ज्यादा मृत्यु का कारण एआरडीएस है। और शुरुआत में जब ये डिजीज आई थी तो सब लोग कह रहे थे ना कि वेंटिलेटर्स का प्रयोग करना चाहिए। तो वेंटिलेटर्स के बारे में क्यों बात कर रहे थे डॉक्टर? क्योंकि उनको ये चिंता थी कि दस में से आठ लोगों को ऐसा हो सकता है कि उनको वेंटिलेटर पे जाना पड़े क्योंकि एआरडीएस की वजह से उनकी तबीयत बिगड़ जाए। भारत के केस में ये अच्छी बात रही कि हमारी आबादी जो है अभी औसत आयु जो है हम लोगों की जो कम है, छब्बीस वर्ष के आसपास है, यंग जनरेशन है, और इस वजह से क्या हुआ कि यहाँ भारत में एआरडीएस की समस्या इतनी ज़्यादा नहीं फैली, इस वजह से हॉस्पिटल्स में वेंटिलेटर्स वगैरह की इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ी अभी तक, और लोग जो है स्वस्थ होकर जा रहे हैं। ठीक है, जैसा कि आप लोग न्यूज़ में देख भी रहे होंगे कि स्वस्थ होने की दर जो है भारत की इस वक्त जो है सर्वाधिक है पूरे विश्व में। ठीक है, तो ये हो सकता है, इसके बारे में रिसर्च करने की आवश्यकता है, लेकिन हो सकता है कि जो भारत की यंग पॉपुलेशन की औसत आयु जो है वो कम है, इस वजह से हो सकता है कि हमें हमारे ऊपर एक एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम ना हुआ हो। ठीक है, तो एआरडीएस करता है, कुछ लोगों में करता है, स्टेटमेंट सही है। It can be transmitted by droplet infection, सभी लोग जानते हैं मास्क लगाना पड़ेगा, सही है। इसमें इसमें डिजीज में क्या करना है, मास्क लगाना है। अगर मास्क नहीं लगाते तो ऐसी स्थिति में क्या है, ड्रॉपलेट इन्फेक्शन की वजह से ये रोग फैलेगा। तो जाहिर सी बात है इसमें कौन कौन से सही हो जाएंगे, इसमें स्टेटमेंट नंबर तीन और चार आपका सही है और इसी के साथ ऑप्शन सी सही हो जाता है, three and four are right. ठीक है, फिर क्वेश्चन नंबर नाइन पे चलते हैं। Consider the following statements about quantum computing. Quantum computing के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए।
Quantum computing uses quantum entanglement phenomena to perform computation. Quantum compute, जो कंप्यूटिंग है वो क्वांटम एंटेंगलमेंट नाम के फिनोमिना का घटना का प्रयोग करके कंप्यूटेशन या गणनाओं का गणनाएँ करती है, ठीक है। It can be use to use for the discovery of new drugs. इसका प्रयोग के द्वारा नई किस्म की दवाओं की खोज की जा सकती है। Quantum computer uses qubits to perform calculation. Quantum computer में क्यूबिट्स का प्रयोग किया जाता है गणना करने के लिए, गणनाओं के लिए क्यूबिट्स नाम की चीजों का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। चलो देखते हैं। तो इसका पहला जो है, जो स्टेटमेंट है कि quantum computing uses quantum entanglement phenomena to perform computation, ये बिल्कुल सही बात है। इसमें जो है इसी घटना के प्रयोग के द्वारा जो है कंप्यूटेशन या गणनाएँ की जाती हैं। दूसरा क्या है कि it can be use, it can be use for the discovery of new drug. तो इसका प्रयोग के द्वारा नई दवाओं की खोज आप कर सकते हैं, ये भी बिल्कुल सही बात है। क्वांटम कंप्यूटर जो है सबसे ज्यादा ताकतवर किस्म के कंप्यूटर जो कम समय में अधिक गणनाएँ कर सकते हैं, ये सुपर कंप्यूटर से भी ज्यादा ताकतवर हैं। तो जाहिर सी बात है नई तरह की जो दवाएँ हैं उनका स्ट्रक्चर, उनका मॉलिक्यूल्स और उन वो किस तरह से शरीर पर असर डालेंगी, इन सब चीजों की गणना जो है आप क्वांटम कंप्यूटर के जरिए तेज गति से कर सकते हैं। तो ये बिल्कुल सही है, ये ऑप्शन भी आपका सही हो गया। और क्वांटम कंप्यूटर जो है वो क्यूबिट्स पे काम करता है, ठीक है। जो साधारण कंप्यूटर होता है वो जीरो और वन जिन्हें कहते हैं बिट्स, उस पर काम करता है, जबकि क्वांटम कंप्यूटर जो है वो क्यूबिट्स पे, नाम की घटना पर काम करता है, ठीक है। तो क्यूबिट्स पे काम करता है जो क्वांटम कंप्यूटर काम करता है, इस वजह से जो ये तीसरा ऑप्शन जो है वो भी सही हो जाता है। तो देखते हैं कि इसमें कौन हो जाएगा। पहला ऑप्शन सही है आपका, दूसरा ऑप्शन भी सही और तीसरा ऑप्शन भी, यानी कि तीनों के तीनों ऑप्शन जो है वो यहाँ पर आकर सही हो जाते हैं। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर आपका नौ। नेक्स्ट देखते हैं question number दस। Consider the following statement about AI, that is artificial intelligence discovered drugs. AI की सहायता से खोजी गई दवाओं के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। Scientist uses AI to create antibody known as halicin. वैज्ञानिकों ने एआई या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के प्रयोग के द्वारा हेलिसिन नाम की एंटीबॉडी का एंटीबॉडी एंटीबॉडी नहीं होगी, एंटीबायोटिक ड्रग है, एंटीबायोटिक ड्रग्स का की खोज की है, एंटीबायोटिक ड्रग की खोज की है। Halicin can kill many strain of antibiotic resistant bacteria. Halicin की सहायता से विभिन्न प्रकार के एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट बैक्टीरिया की को मारा जा सकता है। Halicin is also effective to kill SARS CoV two virus responsible for COVID nineteen disease.
हेलिसिन की सहायता से हम कोरोना वायरस या कोविड 19 जो रोग होता है उसको उत्पन्न करने वाले virus that is SARS CoV two या सामान्य भाषा में कहते हैं कोरोना वायरस को भी नष्ट कर सकते हैं। तो चलो देखते हैं तीनों स्टेटमेंट क्या है। तो ये पहला स्टेटमेंट है कि साइंटिस्ट ने जो है, वैज्ञानिकों ने एआई या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या कृत्रिम बुद्धिमत्ता के प्रयोग के द्वारा जो है एक नई एंटीबायोटिक दवा का खो, का की खोज की जिसका नाम हेलेसिन है। ये एमआईटी है, मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, वहाँ के वैज्ञानिकों ने इसकी खोज की है। तो जाहिर सी बात है ये सही ऑप्शन है। दवा का नाम हेलेसिन है और ये एंटीबायोटिक दवा है। दूसरा जो ऑप्शन है कि halicin can kill many strain of antibiotic resistance bacteria. Halicin जो है विभिन्न प्रकार के एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस बैक्टीरिया को नष्ट कर सकती है। यह ऑप्शन भी आपका सही है। तीसरा जो ऑप्शन है, और इवन इस, इस तरह के बैक्टीरिया को भी नष्ट कर सकती है जिनको आपने शायद सुना हो सुपर बग्स कहते हैं, जिन पे अन्य प्रकार की एंटीबायोटिक दवाओं का असर नहीं होता, उनको भी हेलिसिन नष्ट कर सकती है। तीसरा ऑप्शन कहता है कि ये जो है कोरोना वायरस को नष्ट कर सकती है, सार्स कोवी टू को भी नष्ट कर सकती है। तो ये ऑप्शन गलत है। कोई भी एंटीबायोटिक दवा कभी वायरस के ऊपर प्रभाव, प्रभाव नहीं फैलाती। वायरस के ऊपर सभी प्रकार की एंटीबायोटिक दवाएं निष्क्रिय होती हैं। तो जाहिर सी बात है हेलिसिन जो है वो कोरोना वायरस का उपचार नहीं है। इसका मतलब ऑप्शन नंबर एक और दो आपका सही है और इसी के साथ ऑप्शन बी आपका सही हो जाता है। तो one and two both are right.